यह रिष्टा क्या कहलाता है कि कहानी के एपिसोड में लीप तो आने वाला है यह तो हमने आपको पहले ही बता दिया था लेकिन कैसा लगा शो का शुकुरवार का एपिसोड दर्शको को यह हम आपको आज बता देते हैं जहां दर्शको का यह कहना है कि आकर किस वज़ए से शो में लीप लाया जा रहा है क्योंकि दर्शक यह कंफिज हो रहे हैं देखकर याकर प्रीकैप में दो साल का लीप क्यूं दिखाये गया है क्योंकि नायरा सर्जरी के बाद बिल्कु ठीक हो गई थी और यही वह वज़ा थी जिसके कारण कार्तिक नायरा को देखकर बहुत जादा खुश हो जाता है तो वहीं दर्शक ये सोच रहे होते हैं कि शो में 6 महीने का लीप आएगा लेकिन दर्शकों को तो चौका देने वाली खबर तब मिली जब शो में 2 साल का लीप आ गया और 2 साल बाद भी कार्तिक नायरा अलग नहीं हुआ है बलकि दोनों साथ ही हैं जिसके साथ ही दर्शक कहीं न कहीं खुश तो हो रहे हैं लेकिन उनके मन में कन्फ्यूजन ये बना हुआ है क्या कि दो साल के लीप के बाद क्या कुछ होगा कार्तिक नायरा की जिंदगी में लेकिन अब देखने वाली बात तो ये होने वाली है कि आखिर आज के एपिसोड में कहां से शुरू होगी कार्तिक नारा की नहीं कहानी और कितना जादा वो दर्शकों को पसंद आती है ये सब जानने के लबन रिमा साथ फिलाल कमा शोरिम बसित नहीं और भी अपने फेवेट शो ये रिष्टा का कहला आता है जोई लेटेस्ट अपडेट्स और हदी व्यूस को जानने के लिए सब्सक्राइब करना भी मतभूले हमारा चैनल टॉपनीज जास फियू टॉपनीज से काजिल की रिपॉर्ट पर मोर डीटेल सब्सक्राइब और चैनल और प्लीस हिट अबल इकल सो यू नवर मिस अपडेट व्यूपनीज